नमस्कार, मैं हूँ राघवेंद्र द्विवेदी और आप देख रहे हैं Bharat Express. राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी NIA ने शनिवार को ISIS आतंकी साजिश मामले में Karnataka और महाराष्ट्र में 44 स्थानों पर छापेमारी की। सूत्रों के मुताबिक NIA के अधिकारियों ने Karnataka में एक, पुणे में दो, थाने ग्रामीण में इकतीस, थाने शहर में नौ और भयंदर में एक जगह की तलाशी ली। ये छापेमारी वैश्विक आतंकी समूह Islamic State of Iraq and Syria यानी ISIS के जरिए देश भर में आतंकी हमला करने की साजिश से जुड़े एक मामले में हो रही थी। ISIS की गिनती दुनिया के सबसे खूंखार आतंकी संगठनों में होती है। NIA भारत में आतंक और हिंसा फैलाने की आतंकवादी योजनाओं को विफल करने के लिए व्यापक जांच कर रहा है। इसके पहले भी इस तरह की छापेमारी की गई है जिसमें कई संदिग्धों को गिरफ्तार किया गया है। अब तक शाकिब नाचन, हासिब मुल्ला, मुसाब मुल्ला, रेहान सूसे, फरहान सूसे, फिरोज कुवार, आदिल खोत, मुखलिस नाचन, सैफ आतिक नाचन, यावा खोत, राहिल नाचन, राजील नाचन, शकूब दिवकर, कासिब बेलारे और मुंजिर केपी को गिरफ्तार किया है। मुमकिन है जल्द कुछ और लोगों को पकड़ा जाए। ये उम्मीद भी जताई जा रही है कि अगर अधिकारियों को कोई लीड या सबूत मिलता है तो अन्य जगहों पर भी छापेमारी हो सकती है। अगर ऐसा होता है तो छापेमारी वाली लोकेशन की संख्या बढ़ जाएगी। NIA की तरफ से जिस मामले में कार्रवाई हो रही है वो इस्लामिक स्टेट से जुड़ा हुआ है। इस्लामिक स्टेट के कुछ आतंकी अभी भी एक्टिव हैं जिनके भारत में भी होने की संभावना है। ISIS के सेल्फ स्टाइल्ड मॉड्यूल देश भर में फैले हुए हैं। खासतौर से महाराष्ट्र में ऐसे IS module के छिपे होने की जानकारी है। पहले भी महाराष्ट्र में इस तरह की मॉड्यूल का भंडाफोड़ हो चुका है। NIA इस बात की भी जानकारी जुटा रही है कि कहीं इन मॉड्यूल में युवाओं को बहलाने, फुसलाने और उन्हें कट्टरपंथी बनाने का काम तो नहीं किया गया है। उन्हें इंटरनेट से डाउनलोड कर कट्टरपंथी कंटेंट तो नहीं पहुंचाया गया है। राष्ट्रीय एजेंसी ऐसे तमाम गतिविधियों पर पैनी नजर रख रही है। NIA ने छापेमारी के दौरान आतंकियों के अंतर्राष्ट्रीय कनेक्शन और विदेशी आधारित ISIS हैंडलर्स की भागीदारी के साथ एक बड़ी साजिश का पर्दाफाश भी किया है। NIA की जांच में भारत के अंदर ISIS की आतंकी विचारधारा का प्रसार करने के लिए कटिबद्ध लोगों के एक जटिल नेटवर्क का खुलासा हुआ है। NIA जांच में सामने आ रहे सबूतों के आधार पर कड़ियों को जोड़ने का काम कर रही है। कहा जा रहा है कि पकड़े गए लोग ISIS के स्वयंभू खलीफा के प्रति निष्ठा की शपथ ली और नेटवर्क इम्प्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइस यानी आईईडी भी तैयार कर रहा था। अपने गुर्गों के जरिए उस संगठन का उद्देश्य भारतीय धरती पर आतंकवादी कृत्यों को अंजाम देना था। जांच अधिकारी इस बात का भी पता लगा रहे हैं कि कहीं ISIS मॉड्यूल के जरिए युवाओं को आतंकी बनाना में तो कोई भूमिका नहीं है, यानी आतंकी संगठन में कोई भर्ती तो नहीं चल रही है। आतंकी युवाओं की भर्ती कर भारत विरोधी गतिविधियों को अंजाम देना चाहते थे। NIA के अधिकारी ऐसे तमाम एंगल से भी जांच कर रहे हैं। NIA के अधिकारियों ने महाराष्ट्र और Karnataka पुलिस के साथ तालमेल करके 44 स्थानों पर छापेमारी की। यह मामला आरोपी व्यक्तियों और उनके सहयोगियों द्वारा रची गई एक आपराधिक साजिश से संबंधित है।
जिन्होंने अलकायदा और आईएसआईएस सहित प्रतिबंधित आतंकवादी संगठनों की हिंसक चरमपंथी विचारधारा की प्रतिज्ञा की थी और एक आतंकवादी गिरोह बनाया था। आतंकवादी संगठनों ने भारत में इस्लामी शासन स्थापित करने के लिए एक हिंसक जिहाद छेड़ने के लिए धार्मिक कक्षाएं संचालित करने के अलावा समान विचारधारा वाले युवाओं को अपने साथ शामिल किया था। बड़ी संख्या में छापेमारी से जांच एजेंसी न सिर्फ नेटवर्क बल्कि आतंकियों का मनोबल भी तोड़ना चाहती हैं। पकड़े गए लोगों से मिलने वाला इनपुट आगे की जांच में मदद पहुंचाएगा। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, लेकिन देश दुनिया की तमाम अन्य खबरों के लिए आप जुड़े रहिए Bharat Express के साथ। नमस्कार।